दोस्तों नमस्कार, अभी लूँगा। आज दोस्तों मोटरसाइकिल स्टार्ट कर रहे हैं जी, जो हमारे यहाँ का मेरठ क्षेत्र का जो <clears throat> जो मेरठ ज़िले का जो नहान लगता है जी, वो मखदूमपुर लगता है। और कभी हमारे घर वाले गए जी बहुत पहले तो गढ़ जाते रहे जी और गढ़ जाते भी हैं और कल हम गढ़ से आए भी हैं तो गढ़ यहाँ से हमारे यहाँ से दूर है जी, दूसरे ज़िले में पड़ रहा है, लेकिन हमारे यहाँ से गढ़ को ही मेन नहान माना गया है। हमारे यहाँ ज़्यादातर लोग गढ़, मुक्तेश्वर, गंगा स्नान जाना ज़्यादा पसंद करते हैं। मखदूमपुर चल रहे हैं जी आज, और हमारे यहाँ से जो मेरठ ज़िले का जो गंगा घाट है जी, वो मखदूमपुर ही माना गया है। और बाकी दोस्तों, फोर्ड की सर्विस इसकी अभी नहीं कर रहे हैं। आज मुझे इसकी सर्विस करनी थी जी। इसे जो है बढ़िया तरह से इस पर पॉलिश वॉलिश करनी थी और इसके जो है देखना था इसमें क्या छोटी मोटी कमी है। बाकी खेती करता हुआ आया जी किसान की, आगे भी अब जो है इसी हालत में रहेगा ये कुछ दिन, ओरिजिनल हालत में खेती करेगा। आपका जो है देखते हैं कौन से शुगर मिल में गन्ने डाल लेगा ये, क्योंकि दो तीन जगह से डिमांड है इसकी। <clears throat> तो दोस्तों अब जो है अपना चश्मा हमने लगा लिया है। तो दोस्तों खाना हो गया है, आज मैं घर पे ही जो है खाना बन रहा था तो मैं खाना खा के ही चल रहा हूँ। और चश्मा देखें जी कितना बेहतरीन वाला है जी, मात्र सौ रुपया। तो दोस्तों चल रहे हैं फटाफट, साइकिल उठा लेते हैं जी। अब दोस्तों मैं रेलवे लाइन के नीचे आ लिया हूँ अपने गांव से। और ये देखो जी तेरह दो सौ पैंतीस का खेत खड़ा जी, लगा कितना तकड़ा गन्ना खड़ा। ये देखो हमारे यहाँ तेरह दो सौ पैंतीस। अब मैं इधर चलूंगा जी दोराले से लावड़ की तरफ। एन एस फिफ्टी एट पर आ गए हैं जी, बस थोड़े से आगे से जो है लावड़ की तरफ मुड़ जाएंगे, फिर वहां से मवाना रोड पकड़ेंगे। और ये देखो जी सामने हाईवे आ गया है, ये भी बहुत शानदार। तो ये हमारे लिए बहुत फ़ायदा करेगा। ये वही है जी उधर वाला ही जो वो <clears throat> उसे क्रॉस करते हुए बीच में से जा रहा है, जो ये वाला जो बोल रहे थे। ये देखें अब चल रहे हैं आगे। दोस्तों पेट्रोल पंप से पेट्रोल ले लिया है। अब दोस्तों मैं दोराला पार करता हुआ लावड़ रोड पर चल पड़ा हूँ। रोड देखो जी दोराले से ही कितना शानदार रोड है, प्रेस का चौड़ा रोड है, बहुत बेहतरीन वाला और शांति है जी बिल्कुल। और ये बात गौर करना कि बीच में बहुत कम ट्रैफिक मिलेगा, कहीं शहरी आबादी या कस्बे में या गांव में ही थोड़ा बहुत ट्रैफिक मिलेगा, नहीं ये ही शांति रोड पे मिलेगी पूरी, दोराले से लेकर वहीं तक।
अब दोस्तों मैं लावड़ महल खड़दोनी पार करता हुआ ये मेरठ मवाना रोड पर पहुँचा हूँ जी। ये सामने मसूरी गाँव है, जो कभी हमें हम पहले सीधे जाके ऐसे मुड़ते थे वहाँ से तो गाँव टूट जाता जाता है तो इन्होंने फिर ये बाहर से निकाल दिया बाईपास। ये मेरठ से आ रहा है इधर, हम इधर चलेंगे अब। अच्छा छह सौ पाँच। रह रहा। अब आ चढ़े हैं जी ऊपर हाईवे पे। देखें जी कितना शानदार हाईवे बन रहा है। ये इधर मसूरी गाँव है साइड में, ये बार बार बाईपास है। अब पहुँच गए हैं जी मवाना खुर्द। सामने ये फ्लाईओवर जो दिख रहा है आपको, मैं नीचे आ गया हूँ हाईवे से। यहाँ ये कट है जी पेट्रोल पंप है, सामने छोटा मवाना है, फिर आप बहुत आगे से आपको जो है भैंसे के सामने से घूम कर आना पड़ेगा। तो यहाँ से कट लेके नीचे से छोटे मवाने से चलेंगे फिर मवाने। अब यहाँ से हम फ्लाईओवर के नीचे से आ गए हैं और ये देखें जी यहाँ डाइट भी है छोटे मवाना की, और अब सामने चलेंगे जहाँ से बस आ रही है। और जी रोड बराबर ऐसी चलती रहेगी, बिल्कुल प्रेस की रोड है, बिल्कुल बहुत शानदार रोड। देखो जी कितनी शानदार है। सामने मवाना आ गया है जी, मवाने में एंट्री कर गए हैं और मवाने से ही रास्ता जाता है मखदूमपुर की तरफ। दोस्तों कई रास्ते जाते हैं मखदूमपुर की तरफ। ये हमने ये तहसील वाला रास्ता लिया है, इससे पहला रास्ता भी मुड़ता है मील के पास से। दोस्तों ये रास्ता मवाने के बीचों बीच से आ रहा है जी, ये दोनों तीनों रास्ते इस पे आके मिलते हैं और सीधा मखदूमपुर ही जाकर रुकता है। अब दोस्तों यहाँ का तो खुला आ गया है जी काफ़ी। ये देखें ये नहर पटरी वाला मार्ग है, इधर से और ये संड आ रहे हैं जी, आगे तो चलना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों पीछे से मवाने से तो भीड़ इतनी निकल नहीं पाएगी, गंगा स्नान की भीड़ रहती है जी ज़्यादा, रास्ता बहुत छोटा है दोस्तों, यहाँ से दौड़ना पड़ेगा। आ लिया है तो प्रशासन ने मखदूमपुर तक सड़क तो बढ़िया बना दी जी, बहुत बढ़िया। ये देखें बहुत ही शानदार सड़क बना रखी है, बिल्कुल जंगल का रास्ता है जी, बिल्कुल तकड़े वाला जंगल का रास्ता, दोनों तरफ रेत के टिल्ले हैं और देखो क्या शानदार रास्ता है। ये देखें दोस्तों आगे फिर पुरानी सड़क आ गई, लगता है बस मखदूमपुर थोड़ी दूर है। ये देखें इस तरह का इलाका है जी, बहुत कम खेतों में अच्छी फसल खड़ी है, बाकी सब ऐसे ही बाजरा सुपर नेपियर बहुत लगा रखा किसानों ने। आगे फिर पुरानी सड़क है जी, इस पर झाड़ू मार रखी है, बुरुश मार रखा है, पीछे सड़क बन रही है देखो, ये देखो।
तो ये बन रही है जी वहीं तक ऐसे ही देखते हैं, थोड़ा ही दूर रह रहा है। और ये सामने रास्ता जी गंगा खादर में उतर जाता है। देखो कितनी झील में चला गया रास्ता, ये देखें। और दूर हमें ऐसा महसूस भी हो रहा है कि जैसे हम गंगा मैया के करीब हों। यहाँ तो देखो जी ऊपर रेत है, ये सामने नेपियर खड़ा है जी, बहुत बढ़िया। तो एक एक दो दो आंख लगाई हुई है, सभी किसान भाई लगा रहे हैं इसे धीरे धीरे। और ये यहाँ काम चल रहा है जी रोड का। थोड़ा आगे मोटरसाइकिल करके आपको दिखाता हूँ कि यहाँ बंदरों ने दोनों तरफ सड़क को पे बहुत नुकसान कर रखा है। और ये नेपियर है जी, देखो ये इन्होंने किसान भाई ने थोड़ा सा कोने में छोड़ा हुआ है। देखो इधर से काट लिया होगा पहले तो। ये रेत है जी, बिल्कुल पीला पीला सफ़ेद रेत है, लेकिन नेपियर देखो कितना अच्छा चल रहा है इसमें। रेत में बहुत बढ़िया चलता है कमज़ोर ज़मीन में। ये जी अब गंगा जी के घाट पर पहुंचने से पहले यहाँ टिल्ले हैं जी, और किक्कर का बाग यहाँ से शुरू हो गया है। देखो ये इधर यहाँ चेतना फार्म है, ये देखें यहाँ से ये किक्कर स्टार्ट हो गई है हमारे यहाँ से। अब दोनों साइड में बंदरों ने हमें घेरा हुआ है। अब आगे आते हुए जी बिल्कुल सेम टू सेम वही नदी है जी जो गढ़ में जाने से पहले मिलती है, लेकिन यहाँ के जंगल थोड़े से अलग तरह के हैं। यहाँ किक्कर के जंगल हैं जी, देखो कितना किक्कर है यहाँ। तो यहाँ की ज़मीन और टीले इसी तरह के रहे हैं। और जल भी देखो यहाँ काफ़ी अच्छा और साफ जल चल रहा है, क्योंकि गढ़ जाने के बीच में, यहाँ से और गढ़ के बीच में बहुत सारे शहर मिल जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा कचरा और केमिकल भी पानी में मिल जाता है। इस बात में कोई शक नहीं है कि लोग कूड़ा फेंकने में भी बिल्कुल संकोच नहीं करते कि एकदम से ही फेंक देते हैं पानी में। ये देखो सामने जो है प्लास्टिक कचरा बहका आ रहा है, देखो बोतलें आ रही हैं। तो जल की स्पीड बहुत है जी, बहुत ही ज़्यादा है। तो पहुंच रहे हैं जी, गंगा मैया से मिलते हैं जाके, अभी सामने चल रहे हैं। ये देखें जी बड़ा ही शानदार जंगल चल रहा है जी, काफ़ी काफ़ी दूर से हमारे साथ में। और ये बराबर में गंगा मैया का जल भी भरा हुआ है यहाँ सोतियों में। ये देखें नीचे बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं अर्जुन के और किक्कर के, बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं। हम सामने पहुंच रहे हैं। फिर उस शानदार जंगल को पार करते ग्राम पंचायत किशोरपुर आ जाती है जी। तो ये देखें जी यहाँ प्रेशर कुकर ठीक करने वाला भी घूम रहा है। और पीछे से आते हुए देखें जी यहाँ किसानों ने अभी बाहर मकान बनाने शुरू कर दिए हैं। और यहाँ जो है कई तरह की मिश्रित खेती हो रही है जी। गन्ना बहुत ज़्यादा तकड़ा नहीं है, लेकिन है, सभी तरह की फसलें हैं।
ये देखें जी, पशु चरका रहे हैं, यहाँ के भी पशु देखो आप, मखदूमपुर के। इनका श्रृंगार थोड़ा अलग तरह का है। और देसी गायें भी हैं जी, देखो जो हमारे यहाँ की पहली चली आ रही हैं, थोड़ी हरियाणा से छोटी गायें हैं। ये देखें। और इनके साथ में घोड़ा भी आ रहा है, ये देखो घोड़ी जा रही है, बड़ी शानदार चरक है। तो भैया जी सारे पशु अपने ही हैं? अच्छा अच्छा, तो यहीं से ही हो, किशोरपुर से ही? ये देखो जी। <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों पहुंच रहे हैं आगे। ये देखें जी, ग्राम पंचायत मखदूमपुर बाजमपुर आगमन पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ग्राम प्रधान माया देवी, पूर्व प्रधान एवं प्रधानपति भारत। अब दोस्तों गांव तो पीछे छोड़ दिया हमने। और ये देखें जी, कभी ये पुल थे, इनके ऊपर जो है ये टैंक जो पड़े हैं, इनके ऊपर पुल चलता था जी, जो गंगा मैया को पार करने के लिए। बाकी यहाँ जो है सोती आई होगी, देखो सोती तो अब भी है, ये पानी सूख गया है यहाँ का। गांव हमसे पीछे रह गया। अब आगे बढ़ चलते हैं गंगा घाट की तरफ। ये देखें जी, बराबर में चोल है जी, अभी बहुत ज़्यादा तो काम हुआ नहीं, बस ये रास्ते की जुताई हुई है, इसी पे मांझा लगा है। और गन्नों पर देखो जी निशान हो रहे हैं, एक एक मीटर तक पानी के लिए यहाँ शोक समंदर आ गया होगा खाली जगह में। तो ये हल्का हल्का सा यहाँ काम हुआ है जी, अभी देखें इतना काम हुआ है। गढ़ में तो लगभग काम पूरा ही हो गया। दोस्तों चलते चलते काफ़ी दूर आ गए हैं और यहाँ तो कमाल ही हो गया, ना तो अड़तीस है ना कोई और बीज है, तो अट्ठानवे जीरो चौबीस चौंतीस के वर्ण अड़े खड़े। इसमें देखो अट्ठानवे जीरो चौदह है जी, ये देखो यहाँ से ये ट्रैक्टर चल रहे हैं, एक दो एक दो एक दो एक दो, अट्ठानवे जीरो चौदह ही ज़्यादा खड़ा है। ये इस साइड में जी सारा अट्ठानवे जीरो चौदह खड़ा है, कुछ खुला हुआ है कुछ बंधा हुआ है। और ये एक जीरो एक सौ अट्ठारह का भी खेत में लाया, देखो कितना सतर खड़ा, कितना शानदार मोटा गन्ना। दोस्तों कई किलोमीटर मोटरसाइकिल भगाने के बाद यहाँ ऐसी इस सोती में जहाँ मैं खड़ा हूँ, ये एक सोती सी है, इसमें ट्रैक्टर चला रखा है, साइडों में चला रखा है, चारों तरफ जो है जीरो दो सौ अड़तीस, अट्ठानवे जीरो चौदह और जीरो एक सौ अट्ठारह गन्ने जीरो एक सौ अट्ठारह ज़्यादा खड़ा, मतलब कम, और अट्ठानवे जीरो चौदह ज़्यादा खड़े हैं। नए बीज भी हैं वैसे, किसान बोरे हैं, ऐसी बात नहीं है, खद्दर में बहुत ज़्यादा लागत तो लगानी नहीं पड़ती। लेकिन ये देखो जी, ये पानी की सोती है जिसका अब रास्ता बन गया है। और कई किलोमीटर चलने के बाद में अब मुझे गंगा मैया के दर्शन होने जा रहे हैं जी सामने।
व्यू देखो जी, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे समुंदर के किनारे आ गए हम। ये यहाँ गन्ना खत्म होता है जी। ये जो है, इन्होंने किसान भाइयों ने इनका खेत ना कट जाए, इसके लिए इन्होंने यहाँ बाड़ लगा के मिट्टी लगवा दी है। और ये रास्ता इस तरह से यहाँ हो गया है। तो एक बार जो है सामने पहुँचते हैं, दिखाते हैं आपको। क्योंकि दोस्तों एकांत है, मेरे अलावा यहाँ कोई है भी नहीं। दोस्तों गढ़मेर यहाँ में यही खास बात है कि देखो यहाँ बहुत दूर मुझे एक ट्रैक्टर जाता हुआ दिख रहा है, जो शायद यहीं जुताई करके गया होगा। हैरो हैरो चली हुई है यहाँ। यहाँ हैरो और टिलर दिखाई दिए हैं और गढ़ में रूटावेटर और मंजे हैं। और यहाँ देखो जी गन्ना वहाँ रह गया है पीछे और ये सब यहाँ गंगा मैया ही रही जी थोड़े दिन पहले। अभी तो खैर यहाँ सोती है और जो इसके उधर भी वहाँ, वो दूर आपको दिख रही है ढांग, वहाँ है जी मेन गंगा। ये देखो, अभी थोड़ा और चलेंगे आगे, फिर जो है गंगा मैया के एक छोटे रूप में हमें दर्शन होंगे। और बहुत बड़ा इलाका है जी, यहाँ सब जो है अगले हफ़्ते से आनी शुरू हो जाएगी पब्लिक, क्योंकि गढ़गंगा जी का जो मेला है वो बड़ा है, वो कई दिन बड़ा है। और जो है ये शुक्रताल के मखदूमपुर के मेले छोटे हैं, एक बीच में जो है घाट तो बहुत हैं। ये जो <clears throat> दिवे दिए जाते हैं, किसान जो थे ज़्यादातर दिवे देने ही आते थे अपने पूर्वजों के। और आगे चल के जो परबी पूर्णमासी और जो भी मतलब जितने भी तिथ बताई गई हैं, उनके हिसाब से वो गंगा स्नान जो थे रात में, सुबह को, दिन में जैसे भी गंगा स्नान का उनका बैठता था जी मुहूर्त, वो करते थे। और ये देखें अभी यहाँ जो है सिर्फ़ हल्की हल्की जुताई हुई है और जो यहाँ भिंड वगैरह थे वे काट के ले जाए गए हैं। तो ये जो ट्रैक्टर यहाँ से गए हैं, ये सारे यहाँ से जुताई करके गए हैं। ये देखें जी कई सौ किलोमीटर तक यहाँ कोई नहीं है, बस बहुत दूर पशु दिखे हैं मुझे चरते हुए भिंड में। आखिर गंगा मैया के दर्शन हो ही जाते हैं जी। बिल्कुल जैसे हम गढ़ में रुके थे जी, सोती के पास में तो ये देखो यहाँ थोड़े दिन पहले पानी चल ही रहा था जी। ये पानी कम किया गया है मेले की वजह से। ये देखो यहाँ सारे में पानी चल रहा था जी वहाँ तक। तो ये बीच में से ये यहाँ जुताई करी जा रही है कि जिससे सूख जाए। ये हल्के हल्के खूड़ निकाल के गए हैं ट्रैक्टर, जिससे सूख जाए और फिर जो है जुताई होकर यहाँ सारे में यहाँ मेला ही लगना है। ये देखो, ये यहाँ जी मखदूमपुर गढ़गंगा मेला भरेगा जी हाँ अगले हफ़्ते। और यहाँ दोस्तों कुछ जलीय जीव एक छोटी मछली <laughs> डॉल्फिन जैसी भी दिखाई दी है ब्लू कलर की, और एक कछुआ था जी, वो भी नीचे कूद गया है। तो ये देखें प्लास्टिक कचरा वैसे यहाँ काफ़ी आ रहा है बैक है। ये देखें यहाँ तक भी गन्ने बोए गए थे किसानों के। ये देखें ये गन्ने की फ़सल दबी हुई है सोती के नीचे। तो ये गन्ना वैसे उग गया है, इसका मतलब असोजी गन्ना बो दिया जाना चाहिए था। और ये देखें जी, और वहाँ जो टापू है जी बीच में, कहीं ना कहीं से रास्ता ज़रूर होगा, ऐसी बात नहीं। तो वहाँ बीच में सब्ज़ियाँ बो रखी हैं जी, बीच में जुताई हो रही है। वो देखो वहाँ सामने सब्ज़ी लग रही है। तो दोस्तों बहुत दूर से एक जो बिजार है, जो बुल है, वो आवाज़ देता हुआ आ रहा है जी, देसी बुल है, बहुत तगड़ा। शायद आपको दिख पा रहा होगा। तो दोस्तों आगे अगर मौका मिलता है और गंगा मैया हमें बुलाती है, तो जब यहाँ पूरा मेला लगा हुआ होगा भरपूर, तब भी हम यहाँ आकर आपको दिखाएँगे। लेकिन उस टाइम तक पब्लिक आ जाती है काफ़ी और बहुत जगह आना जाना रहता है, तो इसलिए यही है कि हम हर जगह की वीडियो नहीं बना पाते। तो दोस्तों यहाँ जो है जंगलों में से मुझे कुछ ऐसी आवाज़ें आ रही है जैसे कि शेर के दहाड़ने की आवाज़ होती है। तो या तो ये बुल हैं जो सांड यहाँ घूम रहे हैं, ये आपस में जो है आवाज़ कर रहे हैं, या कहीं जो है भिंड में कोई ना कोई बाघ या कोई तेंदुआ बैठा हुआ है जो कि हल्की हल्का सा दड़ूक रहा है। देखो अब भी आवाज़ आई। तो दोस्तों फिर भी हम अकेले ही हैं, या वैसे तो खुले मैदान में है, दिक्कत तो कुछ है नहीं, हो जा दो दो हाथ। और दोस्तों उसके दांत और पंजे बड़े खतरनाक रहते हैं, सारा फेस बिगाड़ देगा। <laughs> ये देखें जी, ये देखो, ये गन्ना दब रहा होगा यहाँ। इसका मतलब या तो ये पीछे से बहका आए हैं गन्ने, या इसका मतलब यहाँ तक गन्ने बोए गए थे। ये देखो जी गन्ना कितना बढ़िया उग रहा, देखो। और ये भी गन्ने उग रहे हैं, और देखो ये भी यहाँ गन्ने दब रहे हैं, इसमें भिंड दब रहे हैं गन्ने। तो ये क्या ये मतलब कहीं से ढांग कट के पीछे से बहकाए, या ये गन्ने यहाँ खेत बना के गन्ने बो रखे थे किसानों ने? इसका मतलब इस जमीन में ताकत है, और ये इसमें ऐसे ही जुताई करके और जो है ऐसे ही बगैर खाद वाद डाले ऐसे ही बुआई कर देते हैं। और जमीन में रहती है जी चोल, चोल से मतलब है ये, ये देखो कितना बड़ा गन्ना है, आपको दिखाऊं उठा के।
ये देखो जी, और देखो दम है जी पूरे में, और देखो पूरा उग भी रहा है। तो इसका मतलब यहाँ ये जो थे खेत थे, और जब गंगा जो, गंगा मैया ने जो अपना रौद्र रूप धारण करा तो ये जो थे फिर बह गए, दब गए, खराब हो गया मतलब गन्ना। तो दोस्तों यहाँ तक की वीडियो अच्छी लगी होगी जी आपको, Like share subscribe करते रहें। धन्यवाद, जुड़े रहिए। टिंग टोंग। चलते हैं जी वापस घर की तरफ। दोस्तों अब तो आप समझ गए होंगे कि गढ़ गढ़ गंगा मेला जो इतना पावरफुल मेला और इतना मतलब अच्छा मेला और बड़ा मेला क्यों बोला गया है। आप यहाँ की तैयारी देखो और आप गढ़ की तैयारी देखो। गढ़ में अभी तक पब्लिक जो है ना पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट भी पहुँची नहीं है और प्रशासन ने कितनी तैयारी वहाँ कर दी है। तो वहाँ गाँव के, शहर के, विदेश वाले, देश वाले, पानी के जहाज़ों में चलने वाले, आकाश में हेलीकॉप्टर में उड़ने वाले, हर कोई आपको गढ़गंगा जी मेले में मिलेगा। इसीलिए पब्लिक जो है गढ़गंगा मेले में ज़्यादा जाती है। फिर दूसरे नंबर पर शुक्रताल का है। शुक्रताल की भी रोड बहुत शानदार है, मतलब गढ़ से भी शानदार जो रोड है वो शुक्रताल की है। तो दोस्तों अगर जल्दी मौका लगता है तो शुक्रताल की भी वीडियो आपको जरूर दिखाएंगे। धन्यवाद, जुड़े रहिए। जय हो गंगा मैया। और दोस्तों आपको भी ये लगा होगा कि जब 10 तारीख से मेला है तो इतने पहले वीडियो क्यों डाल दी। दोस्तों आप देखो जी रोड बहुत छोटी है और दोस्तों इस पर नहाने के दौरान इतना ट्रैफिक हो जाता है कि इस पर चलना मुश्किल हो जाता है। एक बार मेरे पापा आ गए थे, परेशान हो गए थे। ये है जी, तो मुझे यही सही लगा दोस्तों। तो कम से कम मैं थोड़े समय में जल्दी रास्ता कवर कर गया जी और ट्रैफिक कम ही मिला मुझे बहुत। बस ये सामने मवाना पहुंच गया, अब यहाँ भीड़ मिलेगी हमें। दोस्तों जैसी शानदार रोड ये हमारे घर से और मवाना तक की है, ऐसी रोड जो है फिर मवाने के अंदर भीड़ है और मवाने से फिर वहाँ तक की नहीं है। इसलिए अगर आप मखदूमपुर मेला जाएं, वैसे भी घूमने जाएं बाइक से या गाड़ी से, तो मील वाला रास्ता पकड़ें और फिर जो है छोटी नहर पटरी से जाएं तो वो आपको मवाने से बाहर बाहर ले जाएगा और आपको अच्छा भी लगेगा। रोड देखो जी कितनी शानदार है। अब मवाना से जी छोटे मवाने में खड़े हैं, अब हाईवे पर आ गए, हम नीचे से फिर ऊपर की तरफ चलेंगे। ये सामने रास्ता इधर जमालपुर बिसोड़ा नीलोहा की तरफ निकल जाता है, जो सब बिल्कुल सामने का ही रास्ता है। ये फिर इधर मवाने से आ रहा है, ये पीछे इधर रामराज मीरापुर की तरफ चला जाता है, ये इधर मेरठ जा रहा है हमारे सामने। हम सामने की तरफ चलेंगे, नीचे से फिर हाईवे को क्रॉस करते हुए फिर मसूरी से मुड़ेंगे।
आप देखें जी, बेहद शानदार हाईवे पे चल रहे हैं। ये देखें कितना शानदार हाईवे और देखें जी, अर्जुन कितना धाए धाए मट्टी लेकर आ रहा है। टॉप में चढ़ गया। दोस्तों, ट्रैक्टर का तुम देखो, टॉप में चढ़ गया, बड़ा डंपर लेके। और ये इधर मसूरी गाँव रह गया है जी सामने। पहले वही हमारी मेन रोड थी जी मेरठ वाली, उसी पे जाते थे हम और फिर आगे से मुड़ते थे गाँव में से। तो ये गाँव सारा रोड पे ही है तो ज़्यादा नुकसान होता तो इसलिए पीछे खेतों से निकाल दिया हाईवे। अब हम सामने के कट से नीचे उतर जाएँगे और फिर मुड़ के लाउड की तरफ़ चलेंगे। अब दोस्तों दोराला फ्लाईओवर पर आ, आ रुके हैं जी अपने मील को देख रहे हैं। और ये देखें जी हमारा तो जी पाँच छः महीने अब गंगा स्नान यो ही रहेगा। डेली अपना जो है वारी सवेरी ट्रॉली भरनी और अपना जो है हिल्ला करना और आना जी। उधर अपना गाँव है, उधर से आके सीधे यहाँ यहाँ से फ्लाईओवर के नीचे को निकाल के यहाँ से फिर यहाँ हत्ते में देखो जी सफ़ाई चल रही है, कितनी बढ़िया पुताई उताई होगी देखो, इतनी साफ़ सफ़ाई आपको और किसी मैनेजमेंट और किसी मिल में नहीं मिलने का इतना बढ़िया। ये देखो बिल्कुल तैयार है जी, चाहे सुबह चला लो, चार तारीख में चल रहा है जी मिल। तो दोस्तों सारी बात मन लगने की है, जैसा हमारा अपने दोराला शुगर मिल में ज़्यादा मन लगता है, इसी तरह से गढ़ गंगा जी वह ज़्यादातर जो है आना जाना लंबी मंजिल है, लोकेशन इस तरह की है। फिर गंगा स्नान से जो है दस मिनट में ही जो है टाउन में आ जाते हैं गढ़ में, तो वहाँ सारी शॉपिंग हो जाती है। तो जी सारी बात मन लगने की है। और दोस्तों अब दोराला और कई जगह जैसे बाजारों में से थोड़ा थोड़ा सामान लिया है, तो आपको इसलिए दिया है जी अपनी वे माताएँ बहनें बहन बेटी ज़्यादा वहाँ घूम रही थी, तो दोस्तों कैमरे में आ जा कोई सही नहीं है, बाद में कोई ऑब्जेक्शन हो, तो इसलिए जो है यहाँ दिखा रहा हूँ आपको एकांत में। तो दोस्तों लंबी चाल के दो किलो अमरूद ले लिया, आप भी खा लें अमरूद। तो चल रहे हैं जी, सफ़र काफ़ी थकाने वाला रहा, घर पहुँच लिए हैं जी। दोस्तों बड़ा ही सफ़र रोमांचक रहा जी। तो अब दोस्तों थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, चाय पार्टी करेंगे, जो है घर वालों को अमरूद देंगे, अमरूद खाएंगे, आप भी खा लें। हम तो दोस्तों चाय पार्टी करेंगे और फिर जो है अपने इसमें फोर्ड में लगेंगे जी, इसे देखेंगे इसमें क्या क्या काम होना है। और दोस्तों यहाँ तक की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, जुड़े रहिए टिंग टोंग।